हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में 34 साइज़ का बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी बोट नेक पर। तो ये बहुत ही सिंपल और डिज़ाइनर ब्लाउज़ डिज़ाइन है। अगर आप इसे अपने ब्लाउज़ के लिए बनाते हैं तो आप बोट नेक का मेजरमेंट लीजिएगा अपने साइज़ के अकॉर्डिंग। तो चलिए कटिंग शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अस्तर के कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करके रख लें। नीचे अगर कपड़ा सीधा नहीं है तो सबसे पहले एक लाइन ड्रॉ करके कपड़े को सीधा कीजिएगा। इसके बाद हमने टोटल लेंथ लेनी है, तो जितनी भी लेंथ आपको तैयार रखनी है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके टोटल लेंथ आप यहाँ पर लीजिएगा। टोटल लेंथ मैंने रखी है साढ़े चौदह इंच, साढ़े तेरह लेंथ मुझे इसकी तैयार रखनी है। शोल्डर और आर्म होल लेंगे हम सात इंच। अगर आप चौंतीस साइज़ का बोट नेक बना रहे हैं तो शोल्डर और आर्म होल आप सात इंच पे मार्क कीजिएगा इस तरह से। चेस्ट का चौथा भाग लेंगे, चेस्ट का चौथा भाग होगा साढ़े आठ इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन के लिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने चेस्ट की लाइन बना ली है। हाफ इंच शोल्डर को डाउन रखेंगे और यहाँ पर हम लेंगे कमर का मेजरमेंट। कमर है अट्ठाईस इंच, उसका चौथा भाग लेंगे हम सात इंच, एक इंच बैक पार्ट के प्लेट्स के लिए और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन। वन इंच पे आर्म होल का शेप हमें यहाँ पर बना लेना है और इस तरह से इसे मार्क कर देना है। मार्किंग पूरा कर लेने के बाद हमें इसे कट कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर हम बैक पार्ट को इस तरह से कट कर लेंगे। कटिंग मेरी यहाँ पर पूरी हो गई है। इसके बाद गले का नाप लेंगे। तो गले की विड्थ मैं रख रही हूँ पौना चार inch, three point seven five inch. आप साढ़े तीन या चार इंच भी ले सकते हैं। गले की लंबाई ऊपर से रखी है तीन इंच और इस तरह से ऊपर की तरफ एक बोट नेक का शेप यहाँ पर बना लेना है। दो इंच हमने नीचे की तरफ मार्क करना है और गल बैक साइड से देखिए नीचे की तरफ गले के नीचे मैंने तीन इंच पे मार्क कर लिया है। तो लेंथ में आपको नीचे वाला नेक जितना भी रखना है लंबाई और चौड़ाई में आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। तो मैंने इसकी चौड़ाई रखी है साढ़े तीन इंच, थ्री पॉइंट फाइव इंच। इस तरह से एक बॉक्स बना लेने के बाद नीचे की तरफ हम पान शेप बना लेंगे। आप चाहें तो राउंड शेप भी ले सकते हैं। इसके बाद नेक को हमने कट कर लेना है। तो गले के शेप के अकॉर्डिंग इसे कट कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर इसे कटिंग करके बना रही हूँ। आप चाहें तो डायरेक्ट पेपर पेस्टिंग पर भी बना सकते हैं। तो गले को हमने यहाँ पर अच्छे से कट कर लेना है। देखिए इस तरह से गले की कटिंग कर लेने के बाद मैं ले रही हूँ यहाँ पर मेन फैब्रिक। मेन फैब्रिक के ऊपर रखकर हमें इसे कट कर लेना है।
अब लिया है मैंने पेपर पेस्टिंग। पेपर पेस्टिंग को डबल करते हुए नीचे की तरफ रख लेना है और एज it is इसकी मार्किंग कर लेनी है। अगर आपके पास पेपर पेस्टिंग नहीं होता है तो आप इसे मेन कपड़े के साथ ही सिलाई लगाकर पलट के भी बना सकते हैं। और अगर आप पेपर पेस्टिंग लगाएंगे तो इससे गले में बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी। तो देखिए इस तरह से पेपर पेस्टिंग को मैंने अटैच कर दिया है अस्तर के साथ। आप चाहें तो प्रेस कर सकते हैं या फिर आप मेरी तरह सिलाई लगा सकते हैं। कटिंग हमारी पूरी हो गई है। अब हम करेंगे इसका स्टिचिंग। मेन फैब्रिक और अस्तर के कपड़े को साथ में सिलाई लगाकर अटैच करेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो यहाँ पर देखिए मैंने गले पर सिलाई लगा दी है और अब हमें बाहर की तरफ से भी सिलाई लगा लेनी है। चारों तरफ से अच्छे से सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लिया है और जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा बाहर की तरफ है इसे कट करके निकाल देंगे। ये देखिए बाहर की तरफ से एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। ये देखिए कपड़े के एक्स्ट्रा पार्ट को मैंने यहाँ पर कटिंग कर दिया है। अब हमें लेना है पेपर पेस्टिंग और अस्तर वाले पार्ट को दोनों तरफ से बराबर करते हुए रख लेंगे। सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लिया है। बाहर की तरफ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके साइड से इसे फोल्ड कर लेना है। तो फोल्ड करने से पहले छोटे-छोटे कट लगाएंगे और यहाँ पर देखिए चारों तरफ से इसे फोल्ड कर लेना है। तो देखिए नेक का पैटर्न मेरा यहाँ पर रेडी हो गया है। अब हम इसे ब्लाउज़ के ऊपर अटैच करेंगे। तो इस पैटर्न को आपको पलट करके नीचे की तरफ रख लेना है और इसके ऊपर रखेंगे बैक पार्ट को। दोनों तरफ से बराबर करते हुए सिलाई लगा लेंगे। एक पैर का मार्जिन लेते हुए फिनिशिंग के साथ देखिए जैसा नेक है वैसा ही यहाँ पर हमें इसे सिलाई लगानी है। तो देखिए सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है और इसके बाद हमें क्या करना है, एक्स्ट्रा कपड़ा जो है बीच में से कट लगाकर निकाल देना है। ये देखिए एक्स्ट्रा फैब्रिक को मैंने यहाँ पर कटिंग करके निकाल दिया है। इसके बाद पूरे पैटर्न पे छोटे-छोटे कट्स लगा लेने हैं। ये कट्स लगाने से आपका जो नेक है वो बहुत ही अच्छी तरीके से पलट करके सीधा हो जाएगा। पूरे गले पे और कॉर्नर्स पे आप अच्छे से यहाँ पर कट्स लगा लें। अब इसे पलट करके अंदर की तरफ आपको कर लेना है इस तरह से।
ये देखिए, गले को पलट कर अंदर की तरफ कर लेंगे और एक सिलाई हमें ऊपर से लगा लेनी है फिनिशिंग के साथ। ऊपर की तरफ से सिलाई लगाकर देखिए इसे पूरा कर लेंगे। अगर आप चाहें तो यहाँ पर लेस लगा सकते हैं, मैं इसे सिंपल ही रख रही हूँ। अब देखिए कमर साइड में हमें डॉट लगानी है, तो इसके लिए सेंटर से कपड़े को फोल्ड करेंगे और इस तरह से हम यहाँ पर डॉट लगा लेंगे। अब देखिए नीचे की तरफ कमर की पट्टी अटैच करनी है। यहाँ पर देखिए पट्टी को इस तरीके से रख लेंगे और आधा इंच का मार्जिन लेते हुए पट्टी को अटैच करना है। एक सिलाई पट्टी को इस तरफ रखते हुए पट्टी के ऊपर लगा लेनी है और अब कमर पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है। ये देखिए इस तरह से पट्टी को अंदर की तरफ करते हुए ऊपर की तरफ से एक फिनिशिंग की सिलाई यहाँ पर लगा लेंगे। तो नेक और कमर की साइड मैंने फिनिशिंग कर दी है। ऊपर वाला जो नेक है यहाँ पर मैं क्रॉस पट्टी लगा रही हूँ। आप चाहें तो क्रॉस पट्टी को डबल करते हुए भी लगा सकते हैं। छोटे छोटे कट पूरी पट्टी के ऊपर अटैच करेंगे। ये देखिए इस तरह से एक सिलाई पट्टी को इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगा लेनी है और कमर पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है। कमर पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए ऊपर से एक सिलाई यहाँ पर फिनिशिंग की लगा लेंगे। तो देखिए बैक पार्ट मेरा बन करके तैयार हो गया है। इस पे जब आप प्रेस करेंगे तो ये बहुत ही अच्छी तरीके से सेट हो जाएगा। अब मैंने गले के बीच का जो कपड़ा निकला था वही लिया है और इसे मैं इस तरह से फोल्ड कर रही हूँ। एक जैसा गोलाई में इसे हम कट करेंगे इस तरह से। तो देखिए मैंने इसे गोलाई में कट कर लिया है और अब हमें इस पर सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर एक पैर का मार्जिन लेते हुए फिनिशिंग के साथ सिलाई लगाएंगे गोलाई में। तो कहीं पर भी आपको गैप नहीं रखना है, पूरा गोल शेप में ही इसे सिल लेना है। मेन फैब्रिक के साथ में एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके निकाल देना है और छोटे-छोटे कट यहाँ पर लगा लेने हैं। कट्स लगाने के बाद आपको अस्तर वाला पार्ट ऊपर की तरफ लेना है और एक छोटा सा कट यहाँ पर लगा देना है। यहीं से आपको इस फैब्रिक को पलट करके सीधा करना है। ये देखिए इस तरह से फैब्रिक को पलट करके सीधा कर लेंगे और यहाँ पर हम आप चाहें तो सिलाई लगा सकते हैं या प्रेस कर सकते हैं।
सेंटर से प्लेट्स लगाते हुए इसका बो बना लेंगे। आप चाहें तो सुई धागे से भी कर सकते हैं। बो बन करके तैयार हो गया है। इसके बाद मैं इसके नीचे बेल्ट अटैच करूँगी। तो बेल्ट बनाने के लिए देखिए मैंने ये कपड़े का पीस कट कर लिया है। बेल्ट की लंबाई चौड़ाई आपको जितनी रखनी है उस हिसाब से आप कपड़ा यहाँ पर ले सकते हैं। नीचे से थोड़ा सा तिरछा लेते हुए हम सिलाई को इस तरह से लगा लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़ा कट करके छोटे कट लगा लेंगे। दूसरा वाला पैटर्न भी इसी तरह से तैयार कर लेंगे सिलाई लगाकर। ये देखिए दोनों बेल्ट पर सिलाई मैंने लगा दी है और अब इसे आपको पलट लेना है। पेंसिल या पेचकस की मदद से आप इसे पलट लीजिएगा। कॉर्नर्स को अच्छे से बाहर की तरफ निकाल लेंगे। तो देखिए बेल्ट मैंने यहाँ पर बना लिया है। इसे सेंटर में अटैच कर लेंगे और इसके ऊपर सुई धागे से आपको बो को टक कर लेना है। ऊपर नेक के साइड में कुछ ट्रेजल्स लगा रही हूँ। तो देखिए यहाँ पर आपको इसे सुई धागे से लगाना है और ये जो ट्रेजल्स है इसे भी आपको सुई धागे से टक कर लेना है। बीच में एक फैंसी बटन हम यहाँ पर लगा लेंगे। इसी के साथ आज का मेरा ये नेक डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स आपको आज का ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।